हेलो फ्यूचर आइटियंस। तो एक बंदे ने क्वेश्चन पूछा था कि कि भैया मुझे आ, मैं कॉन्सेप्ट्स को समझ जाता हूँ लेकिन मुझसे क्वेश्चंस नहीं बन रहे हैं, क्वेश्चंस मेरे समझ में नहीं आते हैं क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व किया जाए, लेकिन मुझे कॉन्सेप्ट समझ में आ जाते हैं। लेकिन मैं आपको ये बोलना चाह रहा हूँ इसका सॉल्यूशन क्या है कि कॉन्सेप्ट समझ में आ रहे हैं लेकिन मुझसे क्वेश्चंस सॉल्व नहीं हो रहे हैं, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन है कि आप या तो हो सकता है कि आपसे कॉन्सेप्ट सही से आते नहीं होंगे, आपको लग रहा है कि आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ जाते हैं लेकिन कॉन्सेप्ट आपको समझ में नहीं आते होंगे, ठीक है। तो जैसे मान लो, जैसे न्यूटन्स सॉरी ये कूलम्स फोर्स जो है क्या होता है वो A Q one Q two upon upon R square, इस तरह से। तो ये एक बेसिक बेसिक फॉर्मूला है, सिंपल है। अगर कोई इसका आ, अगर इसका सॉरी मैग्नीट्यूड मैग्नीट्यूड कर लो इसको, मैग्नीट्यूड ऑफ कूलम फोर्स, ये क्यू वन है और ये क्यू टू है, ठीक है। सबको पता है, सिंपल सा अगर इसको जो सिंपल से सिंपल इसका क्वेश्चन बन सकता है वो ये बन सकता है कि चार्ज का वैल्यू दे दिया है और दोनों के बीच की डिस्टेंस दे रखी है आर और फोर्स पूछा है कितना होगा। ये एकदम सिंपलेस्ट क्वेश्चन है, ये आपको हो जा रहा है, ठीक है। तो क्वेश्चन आपको ये तो पता लग गया, आपको ये तो पता लग गया कि हाँ बेस मतलब कॉन्सेप्ट क्या है, क्या कर रहे हैं यहाँ पर। लेकिन कभी-कभी बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स क्वेश्चंस आ जाते हैं। मान लो कोई बड़ा ऑब्जेक्ट दे रखा है, इस तरह से बड़ा ऑब्जेक्ट दे रखा है और इसके सेंटर से आर डिस्टेंस दूरी पर कोई एक चार्ज रखा है, ये क्यू टू, और इसके ऊपर चार्ज रखा है कैपिटल क्यू, ठीक है। और आपने कर दिया कि मान लो फोर्स हो गया इन दोनों के बीच में हो गया ए कैपिटल क्यू और Q two upon R square, ठीक है, ये कर दिया आपने और आपको लग रहा है कि ये हमारा आंसर करेक्ट है, तो यहीं आपने गलती कर दी, यहीं पर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, पहली बात तो ये है, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्लियर होना और कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए हैं मेरे ऐसा फील करना, दोनों बहुत ज़्यादा डिफरेंस है, ठीक है। तो ये चीज़ कैसे आती है, अब देखो ये बता दूं आपको कि ये आ, ये एक बड़ा ऑब्जेक्ट है और ये ये वाला मान लो स्मॉल चार्ज है, ठीक है। ये वाला पूरा एक जो चार्ज बॉडी है, चार्ज्ड बॉडी है, ये बहुत बड़ा ऑब्जेक्ट है। तो बड़े ऑब्जेक्ट्स के बीच में फोर्स जो लगता है कूलाम फोर्स, वो कुछ इस तरह से नहीं लिखते हैं। मतलब जो ये वाला फोर्स है वो दो पॉइंट चार्जेस के बीच फोर्स होता है, तो ये होता है कॉन्सेप्ट, ओके।
तो कॉन्सेप्ट का एक एक डिटेल तुम्हें पता होना चाहिए। अगर एक एक डिटेल तुम्हें पता है तो आप आसानी से क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे, मैं गारंटी देता हूँ। कोई भी आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, बिल्कुल दिक्कत नहीं आएगी अगर आपको कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होंगे। फोर्स में क्या क्या चीज़ें होती है, फोर्स में सिंपल बात है कि ये फोर्स का मैग्नीट्यूड होता है, उसकी डायरेक्शन भी होती है, तो तुम्हें डायरेक्शन भी पता होनी चाहिए। मतलब क्यू टू पर फोर्स किधर लग रहा है, क्यू वन पर फोर्स किधर लग रहा है, इस तरह से डायरेक्शन भी पता होनी चाहिए। तो अगर आपको ये चीज़ें पता है तो आप, और दूसरा हाँ मतलब डायरेक्शन पता है, और दूसरा ये पता है कि इन, ये जो फोर्स है वो हमेशा पॉइंट चार्जेस के बीच लगता है, ठीक है। तो ये पॉइंट चार्जेस के बीच लगता है, तो ये फोर्स होगा वो उसको ऐसे लिख सकते हैं। लेकिन ये बड़ी बॉडी है और ये छोटी बॉडी है, मतलब जो पॉइंट चार्ज और ये बड़ी बॉडी है, तो इनके बीच लगने वाला फोर्स होगा वो इस तरह से नहीं लिख सकते हैं। तो ये है कॉन्सेप्ट, अ, कूलाम्स लॉ का। तो अब आप, अब बात आती है कि आप कॉन्सेप्ट्स को कैसे क्लियर करोगे, मतलब और अच्छे से कॉन्सेप्ट पर कैसे पकड़ बनानी होगी। तो उसके लिए आपको लगाने पड़ेंगे भाई प्रैक्टिस, ठीक है। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस अगर कर पाओ उतना बहुत ज़रूरी है। तो हर एक बेसिक किताब में, हर एक किताब में कुछ एग्जाम्पल कॉन्सेप्ट होते हैं, हर एक किताब में कॉन्सेप्ट होते हैं, हर एक किताब में कॉन्सेप्ट्स होते हैं प्लस एग्जाम्पल्स होते हैं, कुछ सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स होते हैं, ठीक है, होते हैं ना सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स। जैसे Cengage में ही है आपके में, तो Cengage जो जी वाली है कैपिटल, मतलब, अ, जी एडवांस वाली है, वो काफ़ी टफ रहती है। तो जी मैन वाली भी Cengage आती है, PHYSICS काफ़ी छोटी सी आती है, मतलब उसमें कंप्लीट सिलेबस होता है आई थिंक, एक, एक आती है बुक, ठीक है। लेकिन जी एडवांस में टोटल पाँच, पाँच आई थिंक सब्जेक्ट बुक्स आती हैं, तो वो काफ़ी बड़ी हो जाती है, हैवी हो जाती है, ठीक है। तो जो डायरेक्ट जी एडवांस से तैयारी कर रहा हो उनको लग रहा है कि कॉन्सेप्ट उनके क्लियर हैं और डायरेक्ट जी एडवांस से तैयारी कर रहा है, तो कभी ऐसा आपको, कभी-कभी आपको ऐसा ही फील हो सकता, फील हो सकता है कि मुझे, अ, कॉन्सेप्ट आते हैं लेकिन मुझे, अ, मुझसे क्वेश्चंस नहीं हो रहे हैं, क्योंकि क्वेश्चंस ही आप उसके जी एडवांस वाले जो हैं वो काफ़ी टफ हैं, मतलब जो, अ, इलस्ट्रेशन है बहुत टफ होती हैं उसकी, अ, Cengage की काफ़ी टफ होती है, मतलब रिलेटिविटी, रिलेटिवली, ठीक है। तो जो जी मैन का पेपर होता है उस हिसाब से काफ़ी टफ होती है उसकी, अ, क्वेश्चंस, ओके। तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो कि एक कोई बेसिक सी बुक ले लो, बेसिक सी बुक ले सकते हो, उसमें जैसे कॉन्सेप्ट्स होते हैं और उसी से रिलेटेड, अ, कुछ छोटे मोटे से, अ, हल्के फुल्के एग्जाम्पल्स होते हैं, तो उनसे आपका कॉन्सेप्ट धीरे धीरे समझ में आने लगेगा। उसके बाद आप Cengage वगैरह के या फिर फिजिक्स गैलेक्सी के इलस्ट्रेशंस ट्राई कर सकते हो। अगर आपको इलस्ट्रेशन समझ में आ गए, अगर आपको इलस्ट्रेशन समझ में आ गए तो आपका कॉन्सेप्ट बहुत क्लियर हो जाएगा। ये बहुत ज़रूरी है कि आप फिजिक्स गैलेक्सी या फिर, अ, Cengage की बुक के, अ, इलस्ट्रेशन सॉल्व करें, ओके। बहुत ज़रूरी है क्योंकि उनसे आपके कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से बिल्डअप हो जाते हैं और आपको कोई फिर इतना कॉन्सेप्ट को समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी फिर, ओके। और आप क्या कर सकते हो, आप पी वाई क्यू लगाओ।
ये सब करने का, इन दोनों को करने के बाद, सिर्फ ये दोनों करने के बाद, ये सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स, सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स क्या मतलब कॉन्सेप्ट प्लस इलस्ट्रेशन करने के तुरंत बाद आपको लगाने हैं पीवाईक्यू। चैप्टर एंड होते ही या उसी कॉन्सेप्ट से रिलेटेड पीवाईक्यू लगाने हैं, पीवाईक्यू, ठीक है। पहले आप जी से स्टार्ट कर, जी मेन से स्टार्ट करना, जी मेन से स्टार्ट करना, ओके, देन आप एडवांस पर जंप करना, ओके। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि देखो जब आप ये कर लेते हो ना, ये जब मतलब पीवाईक्यू लगा लेते हो ना, तो आपका जो नेक्स्ट जो ईयर में, अ, क्वेश्चंस आएँगे, नेक्स्ट ईयर में जो क्वेश्चंस आएँगे पीवाईक्यू लगाने के बाद, मान लो नेक्स्ट ईयर में आप, अ, एग्जाम दे रहे हो, तो जैसे मान लो आपने प्रीवियस ईयर पेपर कर लिए, तो अब नेक्स्ट एग्जाम्पल दोगे तो वो क्वेश्चंस आपके पीवाईक्यू से रिलेटेड होंगे। ये क्वेश्चंस नई new, new, uh, I mean new exams होंगे जो भी, ये जो एग्जाम्स होंगे ये आपके रिलेटेड होंगे, रिलेटेड विद पीवाईक्यू, ओके। तो हमेशा आपको कॉन्सेप्ट्स करने हैं, कॉन्सेप्ट्स करने हैं, कॉन्सेप्ट्स के, अ, मतलब कॉन्सेप्ट्स, अ, क्लियर करने के बाद में आपको छोटे-मोटे, अ, सॉल्व्ड एग्जाम्पल्स कर लेनी है, फिर उसके बाद में आपको इलस्ट्रेशंस करने हैं, इलस्ट्रेशन, ठीक है। अ, टफ होते हैं इलस्ट्रेशन, टफ होते हैं, लेकिन अगर एक बार आप समझ जाओगे चीज़ों को, एक बार, एक बार समझने लग जाओगे ना, देखो बात यह है कि आपको समझ में ही नहीं आता है वो अलग चीज़ है, लेकिन एक बार आप समझने लग जाओगे तो आपको पता लग जाएगा कि भाई क्या चल रहा है, ठीक है। तो नेक्स्ट जब भी क्वेश्चन करोगे तो आपका ब्रेन तुरंत सिग्नल देगा कि ऐसा तुमने पहले किया है, यहाँ पर भी तुम ऐसे ही करोगे तो हो जाएगा। तो यही जो चीज़ है ना, यही चीज़ तुम्हारी यहाँ पर काम करती है। यहाँ पर जब आप पीवाईक्यू करते हो ना, जब पीवाईक्यू करते हो, पीवाईक्यू मैं बोलता हूँ कि कॉन्सेप्ट के बाद में पीवाईक्यू सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। पूरी आपकी प्रिपरेशन में सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो पीवाईक्यू है और कुछ नहीं है। बस यहाँ की सीरीज लगा ली मैंने, वहाँ का सीरीज कर ली, कुछ नहीं है भाई, सिर्फ PYQ. PYQ is very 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 important. अगर पीवाईक्यू लगा लिए, PYQ JEE mains and advance के लगा लिए, लास्ट, अ, ट्वेंटी ईयर्स के लगा लिए, जो भी है दो हज़ार दो से अब तक जो भी लगा लिए, उसके बाद में आप जब क्वेश्चंस करोगे ना, तो जो नया क्वेश्चंस आएगा आपकी ईयर, अ, अपकमिंग एग्जाम्स में, तो वहाँ पर कुछ कुछ ऐसे एग्जाम क्वेश्चंस होंगे जिनको आप देखते ही ऐसा लगेगा कि मैंने पीवाईक्यू में इस तरह का किया है ऑलरेडी, ठीक है। मतलब जो न्यू एग्जाम्स होंगे वो कहीं ना कहीं इनसे पीवाईक्यू से आपस में रिलेटेड होंगे, यही होता है, ठीक है। जितना ज़्यादा पी, मैं कह, मैं बोलूँगा कि सबसे प्रो टिप इसी की है, मतलब अगर आप, आप एग्जाम दे रहे हो, प्रो टिप यही, यही है कि आप पीवाईक्यू बहुत लगाइए, प्रो टिप है। अ, First, first complete your PYQs. तो PYQ जितना हो सके, जितना हो सके PYQs, अ, लगाइए आप। और बस इसके बाद में अगर आपका सिलेबस देखो, जितना हो सके इलस्ट्रेशंस लगाइए, PYQ लगाइए, बस इलस्ट्रेशंस एंड PYQ। उसके बाद में आप सिले-, इस ऐसे करते हुए तो पहले अपना सिलेबस खत्म करो भाई। पहले क्या करना है, अ, कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट्स, इजी क्वेश्चंस। देखो मैं आपको सिंपल सिंपल सा एक आपको मतलब, अ, चीज़ों को ख़त्म करने का, आपकी प्रिपरेशन को, अ, एक सही जगह ले जाने के लिए मैं आपको, अ, वेट, तो बेसिक चीज़ क्या है कि आपको कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने हैं, ठीक है, कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने हैं, ठीक है। अब कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करने के लिए आप क्या कर सकते हो, पहले तो जो टीचर समझा रहा है, कोई भी टीचर समझा रहा है आपको, वो ट्राई करता है अपना बेस्ट। सब टीचर्स अच्छे हैं, सारे टीचर PHYSICS के, सारे जो भी है PHYSICS के, मैथमेटिक्स के, जो भी हैं, सब अच्छे हैं। बस फ़र्क ये होता है, देखो सब लोग सेम, मतलब सब लोग, अ, अधिकतर सब लोग जो भी हैं, जो भी लोग पढ़ रहे हैं, वो सब लोग उतनी ही चीज़ पढ़े होते हैं जो बाकी पढ़े होते हैं, ठीक है। लेकिन फ़र्क कहाँ आता है कि कोई किस तरह से आपको समझा रहा है, और या फिर आप उससे कितना रिलेट कर पा रहे हो, आप उसकी चीज़ों को कितना कैच कर पा रहे हो, इस चीज़ पर फ़र्क पड़ता है, ठीक है। तो सारे टीचर अच्छे हैं, सब अच्छा पढ़ाते हैं, सबके कॉन्सेप्ट्स, अ, सेम ही होते हैं, ठीक है। तो PHYSICS के कॉन्सेप्ट सेम ही है और कौन किस तरह से पढ़ा रहा है वो डिपेंड करता है, ठीक है। ओके, तो कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने के बाद जहाँ से भी आप पढ़ो, ठीक है, उसके बाद आपको इजी क्वेश्चंस कर लेने हैं कि हाँ, जैसे इजी क्वेश्चंस क्या, जैसे अभी, अभी जो किया था ना मैंने, जैसे ये F Q one Q two दे रखे हैं और यहाँ पर फोर्स निकालना है, तो मैं बोल दूंगा क्यू वन की वैल्यू इतनी है, क्यू टू की वैल्यू इतनी है, फोर्स निकालो। तो ये हमका, हमारा क्या है, एक बेसिक कॉन्सेप्ट है, मतलब इससे हमें कॉन्सेप्ट का पता लग गया कि आखिर इस कॉन्सेप्ट से हम करते क्या हैं, ठीक है। दूसरा उसके बाद में पहले हाँ इजी क्वेश्चंस, इजी क्वेश्चंस, ठीक है भाई, कि कॉन्सेप्ट्स क्या कहता है, हम क्या करना चाहते हैं इसमें, वो पता लग गया हमको इजी क्वेश्चन से। और उसके बाद क्या करना है आपको, आपको थोड़ा सा एडवांस जाना है, आपको इलस्ट्रेशंस करने हैं। I will recommend Cengage plus Physics Galaxy इलस्ट्रेशंस, ठीक है। कभी-कभी दोनों में सेम ही इलस्ट्रेशंस होते हैं, एक दो इधर उधर होता है, तो आप उसका इसका कर लो, ठीक है, मैक्स मतलब बढ़ा लो अपना। मतलब देखो चार इसमें इलस्ट्रेशंस और चार इसमें इलस्ट्रेशन सेम है, लेकिन एक वाली में ज़्यादा इलस्ट्रेशन, तो उसको प-, और ऐड कर लो अपनी, अ, प्रिपरेशन में, क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत थोड़ी, आपके पास बहुत टाइम है, एक साल बहुत होता है, ठीक है। उसके बाद एक साल जो भी, एक दो साल डेढ़ साल जो भी होता है बहुत होता है, ठीक है। इसके बाद आपको करना है P Y Qs after the end of chapter. क्या करना है आपको, पी वाई क्यू या एंड ऑफ चैप्टर या फिर टॉपिक वाइज, अ, टॉपिक वाइज बोल देता हूँ, topic wise P Y Qs, okay भाई आपका यहाँ पर हो जाएगा आपका काम, ठीक है। P Y Qs of JEE advance, JEE mains, J double E mains plus advanced. इतना करने के बाद मैं बोल रहा हूँ इसमें आपको एफर्ट्स पूरे देने हैं, ऐसे नहीं कि मतलब आप हल्का छोड़ दो। अभी आपको कहीं नहीं जाना है, अभी आपको कोई भी, अ, क्वेश्चंस, टेस्ट सीरीज ये सबसे कोई मतलब नहीं है अभी। अभी आपको बस इतना करना है, अभी बस आपको इतना करना है, ठीक है। इतना करते करते अगर आप अच्छे से ये जी मेंस एंड एडवांस के क्वेश्चन लगा पा रहे हो, अच्छे से कर पा रहे हो, तो ऐसा ऐसे करते करते आपको सारे चैप्टर्स करना है, फॉर ऑल चैप्टर्स। किसका करना है, for all chapters, all chapters, okay. ये आपको ऑल चैप्टर्स के लिए करना है, अभी कुछ नहीं छेड़ना है, आपको बस इतना करना है, यही बस मेन यही है, बस आपको कॉन्सेप्ट पढ़ना है, आपको इजी क्वेश्चंस करने हैं, आपको इलस्ट्रेशंस करने हैं और आपको टॉपिक वाइज पी वाई क्यूज करने हैं, ठीक है भाई। इतना हो गया जी मेंस एंड एडवांस के इतना हो गया। उसके बाद आपको करना है चैप्टर्स, अ, सारे चैप्टर्स के इसी तरह से सारे चैप्टर्स के कर लेंगे, ठीक है। देन आपको क्या करना है, अब मान लो आपका सिलेबस क्लियर हो गया, ऐसा ऐसा करते आपका मतलब पूरी फिजिक्स का सिलेबस हो गया, चैप्टर वन टू लेके, मतलब class 11 के चैप्टर सारे लेके, class 12 के सारे चैप्टर्स लेके, ये सब हो गया। उसके बाद आपको अपना देखना है अगर टाइम बच रहा है, इफ यू हैव टाइम, मतलब एग्जाम से पहले टाइम है, if you have time then do, uh, I don't think do, मतलब आप टेस्ट सीरीज लगाने हैं, टेस्ट सीरीज, ठीक है, टेस्ट सीरीज। और टेस्ट सीरीज में ऐसी सीरीज लेनी है जिसमें चैप्टर वाइज या यूनिट वाइज एग्जाम्स हो, unit wise, unit wise, uh, test series हो, जैसे आपने मतलब, मतलब आपने पढ़ा चार्ज या इलेक्ट्रोस्टैटिक चैप्टर पढ़ा, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक के लिए अलग से, अ, एक उसमें टेस्ट हों, ठीक है, यूनिट वाइज टेस्ट हों, ठीक है, नंबर एक। दूसरा फिर वही same, same, अ, कंप्लीट, अ, कंप्लीट, अ, कंप्लीट सिलेबस, ठीक है। तो जैसे आपने, अ, यूनिट वाइज, जैसे आपने मतलब टेस्ट सीरीज स्टार्ट हो रही है मान लो किसी की, तो आपने मतलब अपना इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ा, इलेक्ट्रोस्टैटिक पढ़ने के बाद में आपने मतलब सारे जो भी, अ, मतलब आपने इन चीज़ों को बेहतरीन किया है, तो ये टेस्ट सीरीज आपको आसानी से हो जाएगी। जैसे ही आप रिवाइज करोगे आपके कॉन्सेप्ट्स, तो unit, unit wise test series आराम से हो जाएगी, ठीक है, ये हो जाएगी। उसके बाद अगर ये सब करने के बाद में, अगर आप ये सब करते करते आपकी पूरी, अ, सारी यूनिट्स कंप्लीट होने के बाद आपको फिर कंप्लीट सिलेबस की, अ, टेस्ट लगाने हैं, ठीक है, इस तरह से। तो इस तरह से आपको करना है और ये आपका मोर देन एनफ है, मोर देन एनफ, ठीक है। I understand के बहुत से लोग बहुत कुछ बोलते हैं, I know होता है ऐसा कि ये पढ़ लो वो पढ़ लो, पर मैं कह रहा हूँ पहले अपना अस्सी परसेंट अपना सिलेबस या अस्सी परसेंट जो भी है अपनी प्रिपरेशन का अस्सी परसेंट एकदम सॉलिड कर लो। वो अस्सी परसेंट ये है, ये है, ठीक है, वो अस्सी परसेंट क्या है, ये है। This is eighty percent of your, this is eighty percent preparation done, ठीक है, प्रिपरेशन डन, दैट्स इट। इतना कर लो पहले, पहले इतना करके देखो, आपको रिजल्ट ना आए तो कहना, ठीक है, इतना करके देखो पहले आप, ठीक है, ज़्यादा इधर उधर नहीं भागना है। मैं बोल रहा हूँ कि आप सीधे चलो, सीधे चलो। मेरा, मेरा यही है कि आप सीधे चलो। ये रहा एरो, एरो में एरो का एक मतलब वेक्टर की तरफ, एक वेक्टर एक ही डायरेक्शन में जाता है ना, तो इस तरह से यहाँ से चले आप, सीधे जाओ, कोई इधर उधर नहीं देखना है, कोई जरा भी डिस्ट्रैक्ट नहीं होना है कि ये बुक पढ़ लूँ वो बुक पढ़ लूँ, बिल्कुल नहीं। एक ही लाइन में जाना है कि ये मैं बुक पढ़ने वाला हूँ और इस बुक को मैं कंप्लीट करने वाला हूँ, दैट्स इट, और कुछ नहीं करना है आपको, सीधा। ऐसे नहीं कि आज पंद्रह दिन ये पढ़, पढ़ लिया, अब मेरा अरे यार ये, ये वाले भैया ने बोल दिया कि ये बुक अच्छा है, तो फिर लौट के आए, फिर वही मतलब वहीं घूमते रहे, ये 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 ये, ऐसे नहीं। और यहाँ पर तुम पहुँच ही नहीं पाओगे, आपको सीधा जाना है, कुछ इधर उधर नहीं देखना है। जो बताया है पहले इतना कर लो, concepts, easy questions, illustrations, topic wise P Y Qs of JEE mains and advanced, then और do this for all the chapters, for all the chapters, okay. If you have time then do test series, unit wise test होने चाहिए उसमें, and complete syllabus based test होने चाहिए, ठीक है, दैट्स इट। और एक फॉर्मूला सीट बना लेना, मैं बता दूंगा chapter wise formula sheet. Okay, chapter wise formula sheet बनाना है आपको, मैं बता दूंगा किस तरह से बनाना है। ये मोर देन एनफ होगा आपका, मोर देन एनफ होगा, इसमें अस्सी परसेंट आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी, ठीक है। इतनी प्रिपरेशन हो जाएगी कि आपका जी मेंस या एडवांस जी मेंस तो आपका क्लियर हो ही जाएगा, मुझे गारंटी से पता है। इतना कर लोगे तो, इतने में अगर हंड्रेड परसेंट दे दोगे, इतने अपना हंड्रेड परसेंट दे दोगे तो आपका आराम से जी मेंस तो ईजी लग जाए, निकल जाएगा। बाकी एडवांस्ड होगा तो एडवांस के लिए आपको थोड़ा सा और मेहनत करना पड़ेगा, उसके लिए टाइम भी मिलता है, तो आपका हो जाएगा, ठीक है। ये सब कर लोगे तो एडवांस भी आपको ईजी लगेगा, हो जाएगा, कुछ नहीं है ऐसा, ठीक है। ओके गाइज, तो अगर आप नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और ऐसे ही फ्यूचर में और वीडियो आती रहेंगी, आपको मैं पूरा हेल्प करूँगा, और मैं I am very focused on this YouTube channel now. Okay, bye guys.